हम सभी के पास थोड़ा बहुत धन तो होता ही है, सभी लोग अपने धन को संभाल कर रखते हैं और साथ ही ये भी कामना करते हैं कि उनका धन दिनो दिन बढ़ता रहें लेकिन घर में सोच समझ कर सही दिशा में ही धन रखना चाहिए, कई बार गलत दिशा में धन रखने से पैसो का नुकसान और किल्लत होने लगती है हम आपको बताएंगे कि अपनी धन संपदा, कीमती सामगरी और आभूशन किसे दिशा में रखें कि उसमें चोहुनी वृद्धी हो पूर्व दिशा, यहां घर की संपत्ती और तिजोरी रखना बहुत शुब होता है, इससे उपलब्द सामगरी में वृद्धी होती रहती है पश्चिम दिशा, यहां धन संपत्ती और आभूशन रखे जाएं तो घर का मुख्या बड़ी कटनाई के साथ धन कमा पाता है उत्तर दिशा, नगद और आभूशन जिस अलमारी में रखते हैं, वो अलमारी भवन की उत्तर दिशा के कमरे में दक्षन की दीवार से लगा कर रखना चाहिए इस प्रकार रखने से अलमारी उत्तर दिशा की ओर खुलेगी, उसमें रखे गए पैसे और आभूशण में हमेशा वृद्धी होती रहेगी दक्षण दिशा, इस दिशा में धन, सोना, चांदी और आभूशण रखने से नुकसान तो नहीं होता, लेकिन बढ़ोत्री भी विशेश नहीं होती सीडियों के नीचे तिजोरी रखना शुब नहीं होता है, सीडियों या टॉयलेट के सामने भी तिजोरी नहीं रखनी चाहिए तिजोरी वाले कमरे में कबार या मकडी के जाले होने से नकारात्मक उर्जा उत्पन होती है फिल हाल अस वीडियों में इतना ही ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रही है हमारे साथ